Welcome to MotoReviews. So आज की वीडियो में बात करेंगे होंडा की तरफ से आने वाली ऑल न्यू हॉर्नेट 2.0 के 2024 मॉडल के लॉन्च डिटेल्स के बारे में। होंडा ने हॉर्नेट 2.0 को लॉन्च किया था इंडिया में 2020 में। तब से लेके आज तक होंडा ने इस बाइक में सिर्फ कलर अपडेट ही दिया है, लेकिन अब यह बाइक आज के टाइम में अब आउटडेटेड लगने लगा है, क्योंकि जब से बजाज ने न्यू पल्सर NS 200 को लॉन्च करा है तब से इस बाइक की सेल भी काफ़ी कम हो गई है। जिसके बाद होंडा जल्द न्यू हॉर्नेट 2.0 को काफ़ी सारे न्यू फीचर्स एंड अपडेट के साथ लॉन्च करेगा। तो ये न्यू अपडेट क्या होने वाला है, बाइक का प्राइस कितना होगा एंड इसका लॉन्च आपको कब तक देखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के रिव्यू को एंड बात करते हैं all new Honda Hornet 2.0 latest bike के अपडेट्स के बारे में। सो होंडा कंपनी हॉर्नेट 2.0 को कम्प्लीटली ट्रांसफॉर्म करने जा रही है ऑल न्यू डिजाइन में। सो, सबसे पहले बात कर लेते हैं All New Changes पर न्यू हॉर्नेट 2.0 के। फ्रंट सेक्शन में आपको रीडिजाइन न्यू हेडलाइट मिलेगी, मीटर कंसोल इसमें सेम होगा, लेकिन अब इस बाइक में आपको कनेक्टिविटी मिलेगी जो कि एक काफी इंपॉर्टेंट फीचर है बाइक में आज की डेट में। फ्यूल टैंक में आपको न्यू ग्राफिक मिलेंगे, राइडिंग और भी ज्यादा स्मूथ बनेगी क्योंकि अब इस बाइक में आपको स्लिपर एंड क्लच जैसा फीचर मिलता है। नंबर ऑफ गियर होंगे 5 स्पीड ट्रांसमिशन के साथ। दोनों व्हील में आपको हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक मिलेगी एबीएस के साथ। सस्पेंशन में फ्रंट में होगा USD suspension and air suspension मिलेगा मोनोशॉक। सो अब बात करते हैं all new Honda Hornet 2.0 के इंजन एंड स्पेसिफिकेशन के बारे। तो इंजन इस बाइक में आपको सेम मिलेगा 184 सीसी 4 स्ट्रोक BS6 compliant engine, जिसमें आपको पावर मिलती है 17 PS की maximum power. Number of gear है 5 स्पीड ट्रांसमिशन के साथ एंड फ्यूल टैंक की कैपेसिटी आपको इसमें मिलती है 12 लीटर की। सीट हाइट होगी लो, जो कि शॉर्ट राइडर के लिए ये बाइक काफ़ी सही है। हॉर्नेट 2.0 न्यू बाइक के अगर हम और फीचर्स की बात करेंगे तो इसमें आपको मिलेगा dual channel ABS, alloy wheel and इसमें आपको एलईडी इंडिकेटर के साथ रेयर में आपको मिलेगी एलईडी टेल लाइट। सो अगर हम लॉन्च की बात करेंगे तो लॉन्च न्यू हॉर्नेट 2.0 का एक्सपेक्टेड है सितंबर मंथ में एंड इस बाइक का न्यू प्राइस होगा 1,42,000। तो आपको न्यू हॉर्नेट 2.0 के लिए सिर्फ 3000 रुपीज एक्स्ट्रा देने होंगे, लेकिन इस बाइक में आपको ऑल न्यू डिजाइन के साथ काफी सारे न्यू फीचर्स भी मिलेंगे। तो ये bike total value for money होगा। न्यू हॉर्नेट 2.0 कंपीट करेगा Pulsar NS 200 and Apache RTR 200 से। बाकी Honda Hornet 2.0 new model के अलावा भी काफी सारे न्यू बाइक को लॉन्च करेगा इस साल इंडिया में। सो होप करता हूँ आज की वीडियो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी अपडेट मिस ना हो एंड आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी डीएम कर सकते हो। चलिए मिलते हैं अगले रिव्यू में।